एक आदमी एक बार एक जंगल में टहल रहा था और उसने देखा कि एक खूबसूरत विदेशी पक्षी आराम से बैठा है, वो उसे एक पालतू जानवर के रूप में रखना चाहता है। उसने पीछे से उसकी ओर जाकर उसे झट से पकड़ लिया और पक्षी ने बात करना शुरू कर दिया और उसने उससे कहा कि कृपया मुझे छोड़ दे, मैं आपको तीन मूल्यवान सलाह दूंगा जो आपके जीवन को बदल सकते हैं। मैं आपको पहला वाला तभी दूंगा जब आप मुझे जाने देंगे, दूसरा तब जब मैं उस शाखा तक उड़ जाऊं और तीसरा तब जब मैं पेड़ के बहुत ऊपर तक उड़ जाऊं। वह आदमी तुरंत सहमत हो गया और पक्षी को जाने दिया। पक्षी ने उड़ना शुरू कर दिया क्योंकि उसने कहा कि यह पहली सलाह है कि अपनी पिछली गलतियों के लिए खुद को अत्यधिक पछतावा मत करो। जैसा कि आदमी ने उस पर विचार कर रहा था कि पक्षी उड़ गया और एक शाखा पर बैठ गया और वापस बोला, और दूसरी सलाह है कि किसी भी चीज़ पर विश्वास नहीं करता है जो सामान्य ज्ञान के खिलाफ जाता है जब तक कि आपके पास पहले से उसका पक्का सबूत न हो। अब पक्षी पेड़ के मुकुट के बहुत ऊपर तक उड़ा और हंसने लगा और उस आदमी से कहा कि तुम मूर्ख हो, मेरे शरीर के भीतर दो बड़े गहने हैं, अगर तुमने मुझे रखा होता और मुझे जाने देने के बजाय मुझे मार डाला होता, आप इन कीमती रत्नों के मालिक होते और तुरंत धनवान बन जाते। ओह my God, उस आदमी ने कहा कि मैं इतना मूर्ख कैसे हो सकता हूँ कि मैं इस मूर्खता को जीवन भर कभी नहीं भूल पाऊंगा। ओह पक्षी, क्या आप कम से कम मुझे अपनी आखिरी सलाह दे सकते हैं? शायद उसमें क्षमता हो मुझे शांत करने के लिए। चिड़िया ने जवाब दिया, मैं तो बस तुम्हारी परीक्षा ले रही थी, तुम मुझसे और सलाह मांग रहे हो, लेकिन क्या तुम्हें यह एहसास भी हुआ कि मैंने तुम्हें पहले जो दो सलाह दी थी उन्हें तुमने पहले ही नज़रअंदाज कर दिया है? पहले मैंने तुमसे कहा था कि पिछली गलतियों के लिए अत्यधिक पछतावे से खुद को पीड़ा मत दो और फिर भी तुमने मुझे जाने देने के लिए खेद के साथ खुद को पीड़ा दी। और दूसरा, मैंने तुमसे कहा कि उन चीज़ों पर विश्वास मत करो जो सामान्य ज्ञान के खिलाफ जाती हैं जब तक कि प्रत्यक्ष प्रमाण न हो, और तुम यह विश्वास करते हुए कि मेरे जैसे छोटे पक्षी के अंदर दो बड़े रत्न हो सकते हैं। लेकिन चूंकि आपने मुझसे अब तीसरी सलाह मांगी है तो यह है कि यदि आप वह लागू नहीं कर रहे हैं जो आप पहले से ही जानते हैं तो उसका मतलब नहीं अगर आप जो कुछ नहीं जानते हैं उसे पाने के लिए इतने इच्छुक हैं। ये बोल के पक्षी उड़ गया। इसलिए इन तीन चीज़ों को कभी न भूलें जो हम सभी गलतियां करते हैं। अपने आप को बहुत कठोर मत बनो और जो पहले ही किया जा चुका है उसके लिए खुद को दंडित ना करते रहो।